नमस्कार दोस्तों, Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस कंपनी के बारे में सब लोगों को पता होगा, ये पेंट इंडस्ट्री की है और एशियन पेंट के बाद दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है berger paint. ठीक है, ऐसा कोई भी इंडियन आदमी होगा जो इसके घर पेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती हो क्या, है? चाहे इंटरनल हो या आउटर हो। ये एडवर्टाइजमेंट आते रहता है करीना कपूर का भी, आप लोग berger paint के बाद शायद ही अक्षय कुमार, शायद ही ऐसा कोई इंडिया आदमी है जो नहीं जानता हो एशियन पेंट को और berger paint को। ये दो पेंट स्पेशली नेरोलैक को भी जानते होंगे लगे और भी बहुत सारे पेंट कंपनियां, लेकिन ये दो पेंट को तो शायद ही कोई ऐसा बंदा होगा जो नहीं जानता होगा। आज इसी कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं मैं आपसे कि one of the finest India में कंपनी है, one of the finest multi bagger रही है। कंसिस्टेंटली इसने आपके अमाउंट को आपको कंपाउंडिंग करके दिया है। अगर आपको यकीन ना हो मेरी बात पे तो मैं आपको एक बार इसके प्राइस रिटर्न की पोर्टफोलियो पर आया हूँ। देखिए, देख लीजिए berger paint का मैं लगाया हूँ पाँच सौ बेरासी रुपया पैंतालीस पैसा इसका करंट मार्केट प्राइस है। और जब मैं ऑल टाइम रिटर्न का जब देख रहा हूँ तो ये देखिए तैंतीस हजार पाँच सौ सड़सठ पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट का रिटर्न दिखा रहा है। और ये ऑल टाइम कब से है दोस्तों? जब एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, ठीक है। ऑफ कोर्स पैसा इतना तो है कि पैसा एक रातों रात बढ़ता नहीं है, पैसा को बढ़ने के लिए आपको टाइम देना ही पड़ेगा दोस्तों। आप ऐसा नहीं कर सकते शेयर मार्केट में इन किया और एक साल में पैसा बना कर निकल जाएंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर होता भी है तो वो हज़ार लोगों, एक लाख लोगों में से कोई एक आदमी होता है जिसका एक साल में पैसा बन जाता है और मार्केट से निकल जाता है कमा कर। आपको टाइम देना ही पड़ेगा। तो जिसने देखिए उस टाइम पर यह कंपनी कितनी छोटी कंपनी रही होगी कंपेयर टू मार्केट कैपिटलाइजेशन, एक रुपया तिहत्तर पैसा, यानी उस टाइम पर भी ये स्टॉक पेनी स्टॉक रहा होगा, शायद ही लोग कोई इसमें हिम्मत ले कर पाते होंगे लेने के लिए। लेकिन आज के डेट में बीस से बाईस तेईस साल में इसने तो बहुत बड़ी कंपनी बन गई है दोस्तों। कितनी बड़ी कंपनी बन गई है आप इसका अंदाजा यहाँ से लगाइए। देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन पर लेके आया हूँ मैं berger paint का, ये तीस दिसंबर आज के दिन का और 2022 का लास्ट वर्क लास्ट आज ट्रेडिंग और डे था, तो आज के दिन का इसका क्लोजिंग प्राइस पाँच सौ इक्यासी का है। ये मिड कैप कंपनी है, 52 वीक हाई बनाया था है इसने सात सौ निन्यानवे रुपया का और 52 वीक लो बनाया पाँच सौ चौवालीस, जो अपने 52 वीक लो से थोड़ा सा ही ऊपर ट्रेड कर रहा है। डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है zero point five three, face value one का है, इंडस्ट्री पी फिफ्टी सिक्स का है और इसका भी पी फिफ्टी नाइन पॉइंट सेवन है, तो कोई महंगा नहीं है। दो बेहतरीन पैरामीटर स्टॉक सिलेक्शन का, twenty R O C E twenty five point nine percent maintain करता है, बहुत बढ़िया, और आर ओ ई जो है मेंटेन करता है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ये भी टॉप क्लास का दोस्तों। Dividend compare to mark sorry डेप्ट जो कंपेयर टू मार्केट कैपिटलाइजेशन एकदम जीरो है। अर्निंग पर शेयर देखिएगा तो नाइन पॉइंट सेवन फोर है और प्रॉफिट ग्रोथ चौदह पॉइंट वन परसेंट से बढ़ा है पाँच साल में और सेल्स ग्रोथ चौदह पॉइंट से बढ़ा है। प्रमोटर होल्डिंग भी देखिए क्या जबरदस्त है, सेवेंटी फाइव परसेंट है दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको इसके लेके आया हूँ एक बार इसके चार्ट पे, ये देखिए BERGER PAINTS का मैं डे चार्ट लगाया हूँ दोस्तों। इसने इस पीरियड में अपना ऑल टाइम हाई बनाया था जो कि 775 के आसपास में ये था। ये देखिए जुलाई के फर्स्ट वीक में, जुलाई के लास्ट वीक में था, और वहाँ से कॉन्स्टेंटली ये lower high lower low lower high lower बनाते बनाते इस पीरियड में, ये देख रहे हैं, इस पीरियड में इसने अपना लो लगाया, लो लगा के फिर इसमें बाउंस बैक आया, सस्टेन नहीं कर पाया, ब्रेकआउट नहीं दे पाया, और फिर वापस इसी जगह से वापस ये प्राइस रिटर्न जाने के मूड में ऐसा दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूं कि प्राइस यहां से रिटर्न चला जाएगा, लेकिन आप जब चार्ट का फॉर्मेशन देखेंगे तो अपने इसने रिसेंट लो को जो कि इसने जून के महीने में बनाया था, कभी भी वापस टच करने की कोशिश नहीं किया है। ठीक है, रिसेंट उसके बाद का जो लो बनाया था जो ये है 570 का, जो दो बार यहाँ पर टच किया दो दिन, और लास्ट वीक के मंडे के दिन का सेशन जहां पर मार्केट करेक्ट हुआ वहां पर टच करके वापस ये प्राइस अपसाइड में जाने की तैयारी कर रहा है दोस्तों। BERGER PAINTS निसंदेह पेंट इंडस्ट्री का one of the best stock है, मल्टी बैगर स्टॉक है। आपने रिटर्न का पोर्टफोलियो देख लिया BERGER PAINTS के बारे में, टेक्निकल आपने देख लिया, और ज़्यादा कुछ बात करना तो मतलब कि इन्वेस्टर लोगों को इंसल्ट करना होगा या किसी तरह का डिसीजन देने का। मेरा अनुमान है, मेरा अपना एनालिसिस कहता है कि ये बेस्ट टाइम है, ठीक है, एंट्री लेने का और इसमें अपनी क्वांटिटी ऐड करने का दोस्तों। ठीक है, क्वांटिटी ऐड करने का, या जो नए इन्वेस्टर हैं अगर पेंट इंडस्ट्री में, अगर देखिए कुछ एक शेयर मार्केट का एक थंब रूल है कि उन कंपनियों में इन्वेस्ट करो जिसके प्रोडक्ट आप खुद यूज करते हो या आपके घर वाले के लोग यूज करते हैं। ठीक, तो पेंट इंडस्ट्री इतनी तो जाहिर सी बात है जिसका भी घर है पेंट होता है, या तो एशियन पेंट यूज करते होंगे, BERGER PAINTS या नेरोलैक पेंट। तो जिन मेरे दोस्त लोगों को पेंट इंडस्ट्री में कोई स्टॉक सिलेक्शन के लिए सर्च कर रहे हैं तो निसंदेह berger paint one of the best selection है। मैं तो ये भी बोलूँगा कि एशियन पेंट से भी ज़्यादा बेटर मुझे लगता है BERGER PAINTS। मैं खुद इसका इन्वेस्टर हूँ। मैं अपना पोर्टफोलियो एक बार एक मिनट के लिए मैं आपको दिखा दूं कि आप देख लीजिए, मैं खुद ही इसमें आ, ये देखिए दोस्तों BERGER PAINTS 63 क्वांटिटी पे अभी मैं लो पे हूँ, अभी मैं थोड़ा सा माइनस में है मेरा, क्योंकि हाई प्राइस पे मेरी बाइंग हो गई थी। मैं इसको एवरेज कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, मैं इसको एवरेज कर रहा हूँ क्योंकि अच्छी प्राइस जोन पे मिल रहा है तो मैं इसको एवरेज कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये स्टॉक अभी इस प्राइस जोन पे, ठीक है, ये 630 से लेकर 570 के बीच में अच्छा प्राइस जोन है, और अपने ऑल टाइम हाई से आप देखेंगे तो नहीं भी तो ये कम से कम 27% आपको डिस्काउंट पर भी अवेलेबल हो रहा है, कि जो कि बहुत अच्छा सस्ता माल मिल रहा है आपको। तो निसंदेह इस पर आप नज़र बना के रख सकते हैं। नए साल में अगर आपको ये स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये इसको अपने लिस्ट में रखिए, फिर उसके बाद फनल आउट करके आप अपना डिसीजन लीजिए इन्वेस्टिंग का।
अगर ये आपके आपके क्राइटेरिया में फिट बैठता है तो निसंदेह इसको कंसीडर कीजिए आप लोग। और जब भी इन्वेस्ट कीजिए पाँच से दस साल का टाइम फ्रेम लेके चलिए, तभी आप अच्छे रिटर्न या कंपाउंडिंग का इंजॉय कर पाएंगे दोस्तों। ये रहा मेरा एनालिसिस दोस्तों। अगर ये एनालिसिस पसंद आए तो प्लीज़, ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और फिर मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट ईयर के फर्स्ट जनवरी के दिन। तब तक आप लोग भी इंजॉय कीजिए, नए साल का स्वागत कीजिए। शेयर मार्केट तो चलते रहेगा, market up down up down होते रहेगा, थोड़ा सा इंजॉयमेंट भी होना ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों।